और इस वक्त बड़ी खबर बांगलादेश और भारत की सीमा से जहां बड़ी संख्या में बांगलादेश से भाग कर भारत की सीमा पर अलप संख्यक पहुँचे हैं भारत बांगलादेश सीमा के तीन पोस्ट पर बांगलादेशी अलप संख्यक नागरिकों की भारी भीड जमा हो गई है तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं इनकी तादाद 500 के आसपास बताई जा रही है जिन तीन पोस्ट पर भीड जमा हुई है उनमें सिलिगुडी, पोस्ट शामिल है, बीएसेफ इन्हें अंदर घुसने से रोक रही है, बीएसेफ और बॉर्डर गार्ड बांगलादेश के कमांडर लेवल के अधिकारी इस व्यवस्था पर नजर बनाए हुए हैं आपस में संबाद भी चल रहा है जिनके पास वैद खानूनी सिर्फ उन्हें ही इंटेग्रेटिज चेक पोस्ट के जरीए भारतिय सीमा में दाखिल होनी की अनुमती दी जा रही है, जहां से नियमित व्यपार भी शुरू हो चुका है, मही जलपाई गुड़े जिले के दक्षण बेरू बारे इलाके में काटेदार बाड़ ना होनी की वज़ा से वहाँ खेतों में आ गया है, बांगलादेशी परिवार खेतों में खड़े हैं, जिरो पॉइंट पर इन्हें रोक कर रखा गया है बांगलादेश की सीमा पर इस वक्त कैसे हालात हैं, घुस पैट रोकने को लेकर सुरक्षा बलों के तयारी कैसी है, यह आपको सीधे ग्राउंड जिरो से ही दिखाते हैं, बांगलादेश बॉर्डर से देखिए, न्यूज 18 की एक्स्क्लोसिव रिपॉर्ट बांगलादेश में किस तरीके से तनाव जारी है इन सब के बीच में, न्यूज 18 इंडिया देश का ऐसा पहला चैनल, जो आपको लेकर आया है, उस नदी के किनारे, जो नदी भारत और बांगलादेश की सीमा को बाटती है, यानि की पदमा नदी है, और मेरी मौजूद की पदमा नदी में है, अब मेरे नाविक है, उन्होंने नाव को बंद कर दिया है, क्योंकि यह वो यहां से, यहां से मोड लोगे है, यह भारत है, जितने में उनकी नाव आपको दिखाई दे रही है, यह जितना एरिया आपको दिखाई दे रही है, वो लोग दिखाई दे र बाद करते हैं तो ये पद्मा रिवर जो भारत और पांगलदेश को बाटती है थोड़ा सा अगे जाएगी तो इधर हो जाइए गर जाहेंगे आप पादमा नदी जो गंगा से ही निकली हुई एक नदी है जब भारत में होती है तो हुगली होती है और जब वो बांगलदेश की तुरब बढ़ रही है तो इसे फदमा नदी का जाता है लेकिन सुरक्षा व्यवस्ता पूरी तरीके से चाख चौबंध है नाविक हो हम हो या हम आदमी हो सभी की एंट्री की जो रही है रजिस्ट्री की जो रही है बेसे हमारी नाव हैं जिन पर आप भारत का जंडा देख पा रहे होंगे और ये अब मैं भारत की तरफ बढ़ रही हूं फिर से गूमिये निजाम थोड़ा सा मेरे पीछे वो बांगलदेश का हिस्सा हो गया आप देखेंगे मैं बांगलदेश का वो हिस्सा पीछे छोड़ाई ह मंत्री ने कहा कि बांगलदेश में मंदिर जलाए जा रहे हैं और हिंदूों को मारा जा रहा है ये विपक्ष वालों को नहीं दिखाई दे रहा है बांगलदेश के हालात पर विपक्ष की आवाज नहीं निकल रहे है पर फालों को थोड़ी दिखाई दे रहा है कि बंगलदेश में क्या हो रहा है एक भी ब्रक्ती नहीं बोला यभी तक जितने लेकर दिल्ली से बांबे तक हाँ धर्ना देते थे इतने मंदिर टूड़ गया है इतने हिंदू मारे गया इक भीक्त नहीं बूला क्या अत्याचारा एक हिंदुस्तान है कि जहां पर सभी को समष्छन जेता है याँ आज यहां हमारी सरकार रहती तो सभी को भी कास कार देता याँ प्रधान मंत्री आवाद से सब लोग पाते हैं आइश्मान का काड सब लोग पाते हैं रोड सटक्या समी के लिए घर का नल समी के लिए बाकी देशों में तो आप पाकिस्तान देख लिजे बंगला देश देख लिजे जहां जहां हिंदू है बेचारा मतलब मंदिर तोड़े घर फोग दे रहे हैं लोग उखड़ ले जा र पिछुओं की रक्षा की मांकी है अभरतीयों के वहाँ रक्षा होनी कारी है और हिंदिंगों को विश्ष्य स्रक्षा होनी चाहिए लिए पर देख विजुद्ट परकांध अब मैं मानता हूं कि बंगलादेश के बंगला देश में जो कुछ वा है अगर किसी अिजी की प्रज़ना से हुआ है ये बात हमारे विदेश मंत्री ने भी कही मैं भी कह रहा हूं पाकिस्तान ने सब करवाया पाकिस्तान ने अमेरिका के साजिश से सब करवाया है और जो कुछ हो रहा है तो दुर्भागे पूल है